तो हमारा अगला क्वेश्चन है ten man and fifteen women together can complete a work in six days. It takes hundred days for one man alone to complete the same work. How many days will be required for one woman alone to complete the same work? तो हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि दस आदमी और पंद्रह औरतें मिलकर आ, किसी काम को छः दिनों में कंप्लीट करते हैं और एक आदमी अकेले आ, सेम काम को सौ दिनों में कंप्लीट करता है। तो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि अकेले एक औरत जो है सेम काम को कितने दिनों में कंप्लीट कर लेगी। तो जैसे हमारा क्वेश्चन बोल रहा है, हम क्वेश्चन को उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हमारा पहला स्टेप बोल रहा है कि दस आदमी और पंद्रह औरतें मिलकर काम को छः दिनों में कंप्लीट करते हैं, तो हमने वो लिख लिया। अगले स्टेप में बोल रहा है कि एक आदमी जो है अकेले सौ दिनों में उसी काम को कंप्लीट करता है, तो हमने वो लिख लिया। तो अब हम क्या करेंगे, सिक्स और हंड्रेड का एलसीएम ले लेंगे जो कि आ जाएगा थ्री हंड्रेड, और ये थ्री हंड्रेड हमारा टोटल वर्क डन होगा। इसे मैंने यूनिट्स में लिख रखा है, आप इसे थ्री हंड्रेड वर्क्स भी बोल सकते हैं, इट्स अप टू यू। तो इसी थ्री हंड्रेड यूनिट काम को जो है ये दस आदमी और पंद्रह औरतें मिलकर छः दिनों में कंप्लीट कर रहे हैं। तो एक दिन में ये लोग कितना काम कर रहे होंगे, थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाई सिक्स, तो आ जाएगा फिफ्टी यूनिट्स। दैट मीन्स क्या है कि दस आदमी और पंद्रह औरतें जो हैं एक दिन में मिलकर पचास यूनिट काम करते हैं, ठीक है। सिमिलरली एक आदमी हंड्रेड डे में इस थ्री हंड्रेड यूनिट काम को कर रहा है, तो एक दिन में ये कितना यूनिट काम कर रहा होगा, थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो आ जाएगा थ्री यूनिट। दैट मीन्स क्या है कि एक आदमी जो है एक दिन में तीन यूनिट काम करता है, ठीक है। तो अब हमें पता चल गया कि दस आदमी और पंद्रह औरतें मिलकर एक दिन में पचास यूनिट काम करते हैं और एक आदमी जो है एक दिन में तीन यूनिट काम करता है। तो ये टेन मैन एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेंगे, ten into three plus fifteen women equals to ये फिफ्टी। तो ये टेन इंटू थ्री थर्टी और ये थर्टी इधर जाएगा तो फिफ्टी माइनस थर्टी वो आ जाएगा ट्वेंटी। तो यहाँ से fifteen women equal to twenty, तो यहाँ से ये फिफ्टीन इधर डिवाइड हो जाएगा तो वुमेन यहाँ से आया women equals to twenty divided by fifteen, इसमें फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये फोर टाइम्स जाएगा, इसमें फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये थ्री टाइम्स जाएगा। तो यहाँ से women equal to four by three unit आया। दैट मीन्स क्या कि एक औरत जो है एक दिन में चार बटा तीन यूनिट काम करती है। तो हमसे क्वेश्चन पूछ रखा है कि एक औरत जो है सेम काम को, दैट मीन्स इस थ्री हंड्रेड यूनिट काम को पूरा करने में कितना टाइम लेगी। तो एक आदमी, एक औरत जो है एक दिन में कितना यूनिट काम करती है, चार बटा तीन यूनिट, और उसे करना कितना है थ्री हंड्रेड यूनिट, तो वो कितने दिन में करेगी, three hundred divided by four by three. इसी चीज़ को आप फार्मूले से भी देख सकते हैं। हमारा जो फार्मूला होता है time into efficiency equal to total work done. चूँकि ये टाइम हम जो है हमें डे में निकालना है तो हमने डे को एज इट इज़ रखा, इंटू एफिशिएंसी हमने वुमेन की अभी निकाल रखी थी जो कि आई थी फोर बाई थ्री यूनिट्स, तो हमने वो यहाँ पे पुट कर दिया इक्वल्स टू टोटल वर्क डन हमारा 300 था तो हमने यहाँ पे 300 पुट कर दिया। ये थ्री इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये फोर डिवाइड में आ जाएगा। तो यहाँ से day equals to three hundred into three divided by four, इस फोर से इस थ्री हंड्रेड में डिवाइड करेंगे तो सेवेंटी फाइव टाइम जाएगा और इस सेवेंटी फाइव में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ पच्चीस जाएगा। दैट मीन्स क्या है कि हमारा जो टोटल जो काम है वो दो सौ पच्चीस दिनों में कंप्लीट हो जाएगा और यही हमारा आंसर है। So our answer will be option number D which is two hundred twenty five days. इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी टर्म समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट का रिप्लाई दे सकूं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।